तोले पार्ट में हमने टेंस पड़े थे ठीके समय को समझा था अब जो समय है जैसे प्रिजेंट था प्रिजेंट के भी रूप होते हैं प्रिजेंट टेंस के इनके चार रूप होते हैं ऐसे पास्ट के भी चार रूप होते हैं और फ्यूचर के भी चार रूप होते हैं जैसे प्रजेंट क्या होता है कांटिनियस मतलब पहला होता है आपका प्रजेंट इंडेफिनिट इंडेफिनिट ठीके और दूसरा कांटिनियस दूसरा कांटिनियस ठीके और तीसरा होता है पर्फेक्ट और चोथा होता है पर्फेक्ट कांटिनियस जैसे प्रजेंट के ऐसी होते हैं रूप इसमें वस पास्ट लग जाता है पास्ट इंडेफिनिट पास्ट कांटिनियस पास्ट पर्फेक्ट पास्ट पर्फेक्ट कांटिनियस ऐसे future, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous, ठीक है, सबके चार-चार रूप होते हैं, इसकी पहचान क्या होती है, indefinite की, किता है, ठीक है, ती है, आता है, ठीक है, indefinite में, और continuous में, रहा है, और रही है, ठीक है, जे आता है, और perfect में क्या आता है, चुका है, और चुकी है, ठीक है, इससे पहचान होती, perfect की, और perfect continuous में, रहा है, रही है, और साथ में क्या दिया जाता है, पिलस, समय, ठीक है, ऐसा ही इसमें हाल होता है, past में, future में, जैसे, इसमें क्या कर देना है, past में, ठा कर देना है, बस ठा कर देना है, और बैसे किरम चलेगा, past indefinite में, इसमें, है है, ठा बस कर देना है, रहा ठा, ठीक है, और रही थी, ऐसे करेंगे, और चुका था, ठीक है चुका चुकी थी इसकी पैचान हो जाए गे पास्ट की और पास्ट परफेक्ट कांडिनेस की था बस आ जाएगा इसमें ठीक है ठीक है और समय यहसे future में चलता है गा आ जाता है इसमें क्या आगा गा और गी ठीक है future indefinite में और future continuous में रहा होगा रहा होगी ठीके ऐसे आते हैं और जैसे perfect में क्या होगा चुका होगा फिर चुकी होगी ऐसी पहचान होगी future perfect में और गाबस आ जाता है क्या जाता है गा ठीके गागी का प्रियो होगा और किरम आपके बारा हो जाएंगे ऐसे ठीके अब इसको पहचानने के बाद अगली पार्ट में आपको subject के बारे में बताया जाएगा और indefinite अपन शुरू कर देंगे ठीके पहले subject के बारे में और बर्वे के बारे में अपन समझेंगे अगले पार्ट में और हमारे चैनल को subscribe जरूर करना से जरूर करें जिससे आपको नए नए लोग जुड़ें और हमारे चैनल से आप अच्छी आसानी से सीख सकें ठीके